हेलो फ्रेंड, स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल हिंदी कानूनी जानकारी में। आज हम बात करेंगे CrpC की धारा 28 के बारे में। यदि आप CrpC से रिलेटेड पिछली धाराओं का अध्ययन करना चाहते हैं तो आप यहां पर क्लिक करें, आई बटन पर क्लिक करेंगे तो आपको CrpC के पिछले वीडियो मिल जाएंगे। हम बात करते हैं CrpC की धारा 28। ये कहती है दंडादेश जो उच्च न्यायालय और सेशन न्यायालय दे सकेंगे, यानी कि उच्च न्यायालय High Court और सेशन न्यायालय यानी सत्र न्यायालय, ये दोनों ही न्यायालय जो है किसी भी प्रकार के दंडादेश को देने की शक्ति रखते हैं। पॉइंट नंबर एक में लिखा हुआ है कि उच्च न्यायालय यानी कि High Court विधि द्वारा प्राधिकृत किसी भी प्रकार का दंडादेश दे सकता है, यानी कि High Court को अनन्य अधिकारिता प्राप्त होती है तो वह किसी भी प्रकार के दंडादेश को दे सकता है। अब हम बात करते हैं सेशन न्यायालय की। तो सेशन न्यायालय किस प्रकार के दंडादेश दे सकेगा, दंड के आदेश को दे सकेगा, इसके बारे में हम पढ़ते हैं। पॉइंट नंबर दो में लिखा हुआ है सेशन न्यायालय या सेशन न्यायाधीश या अपर सेशन न्यायाधीश विधि द्वारा प्राधिकृत कोई भी दंडादेश दे सकता है, यानी कि कानून के द्वारा दी गई शक्तियों के अनुसार वह किसी भी प्रकार के दंड को देने की शक्ति रखता है। कौन? सेशन न्यायालय। लेकिन किंतु उसके द्वारा दिए गए मृत्यु दंडादेश, यानी कि सेशन न्यायालय के द्वारा यदि कोई मृत्यु दंड का आदेश दिया गया है तो ऐसे समय में उच्च न्यायालय द्वारा पुष्टि किए जाने की आवश्यकता होगी, यानी कि उच्च न्यायालय उसकी पुष्टि करेगा। पॉइंट नंबर तीन में बताया गया कि सेशन न्यायाधीश द्वारा, सेशन न्यायाधीश नहीं, सहायक सेशन न्यायाधीश, सहायक सेशन न्यायाधीश जो होगा वो मृत्युदंड या आजीवन कारावास या 10 वर्ष तक के कारावास की अवधि के को छोड़ करके, यानी कि जो सहायक सेशन न्यायाधीश होगा वह मृत्युदंड का आदेश नहीं दे सकता, आजीवन कारावास का आदेश नहीं दे सकता, या ऐसा कोई कारावास का आदेश नहीं दे सकता जो 10 वर्ष से अधिक का है। इनको छोड़ दें तो बाकी सारे जो है दंडादेश देने की शक्ति सहायक सेशन न्यायाधीश को होती है। यानी कि सहायक सेशन न्यायाधीश जो होते हैं वह अपर सेशन न्यायाधीश या सेशन न्यायाधीश से निम्नतर श्रेणी के होते हैं और इन्हें जो है अधिकारिता के मामले में दंडादेश की जो अधिकारिता है वह कम ही होती है। अब हम बात करते हैं कि यदि सहायक सेशन न्यायाधीश के द्वारा दिया गया कोई आदेश है तो उसकी अपील जो है वो कहां पर की जा सकेगी। इसके बारे में यदि हम बात करें तो एक मामला दिया गया है, चुन्नू बनाम उत्तर प्रदेश राज्य 1990 का मामला है। ये क्रिमिनल लॉ जर्नल एक हजार सत्तावन पेज पर दिया गया है।
तो हम देखते हैं इस मामले को, चुन्नू बनाम उत्तर प्रदेश राज्य। इसमें बताया गया कि जो है दंड प्रक्रिया संहिता के संयुक्त पाठ से यह संकेत मिलता है कि जब सहायक सेशन न्यायाधीश ने केवल पांच वर्ष का दंडादेश दिया है, किसने? सहायक सेशन न्यायाधीश ने, तो ऐसे समय में आदेश के विरुद्ध जो अपील जो है वो सेशन न्यायालय को की जा सकेगी, उच्च न्यायालय को नहीं। यानी कि सहायक सेशन न्यायाधीश जो दंड के आदेश देता है उसकी अपील जो होगी वो सेशन न्यायाधीश में होगी, हाई कोर्ट में नहीं होगी। इस प्रकार से बताया गया। तो आज हमने अध्ययन किया CrpC की धारा 28 के बारे में। यदि आप पूरी की पूरी CrpC का अध्ययन करना चाहते हैं या पूरी की पूरी आईपीसी का अध्ययन करना चाहते हैं तो आप यहां पर क्लिक करें। आप यहां पर क्लिक करेंगे तो आपको यहां से पूरी की पूरी CrpC और पूरी की पूरी आईपीसी मिल जाएगी। तो आज की वीडियो में इतना ही। वीडियो यदि आपको पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट्स करें और यदि आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकॉन प्रेस कर दें ताकि अगली वीडियो का नोटिफिकेशन भी आपको मिल सके। ये वीडियो देखने के लिए बहुत-बहुत धन्यवाद।